हेलो गाइस, तो गाइस क्या bigg boss के घर से अब Sai Ketan Rao को एविक्ट किया जाएगा? जी हाँ दोस्तों, कल bigg boss के घर में lovekesh kataria और Sai Ketan Rao के बीच में फाइट हुई, जहां पर वो फाइट तो खत्म हो गई, लेकिन Sai Ketan Rao अपना अलग ही गुस्सा दिखा रहे थे, अपना अलग ही ओवर एक्टिंग कर रहे थे और उन्होंने bigg boss के घर के जो सामान होते हैं, कुर्सियां यहाँ से वहां उठा करके फेंकी। bigg boss के घर का कुछ सामान भी उन्होंने तोड़फोड़ कर दिया है, जिसके बाद उन्होंने bigg boss के घर का जो रूल होता है कि किसी भी सामान को तोड़फोड़ नहीं करना है, सामान के साथ में छेड़छाड़ नहीं करनी है, वो रूल उन्होंने ब्रेक कर दिया है। तो क्या ये रूल ब्रेक करने की वजह से bigg boss वाले Sai Ketan Rao को इविक्ट करेंगे? क्योंकि यहाँ पर lovekesh kataria bigg boss के घर के बाहर वाले थे और सिर्फ थोड़ा सा हिंट उन्होंने विशाल को दे दिया था, जिसके बाद lovekesh kataria पकड़े गए थे कि घर के बाहर वाले हैं और उसके बाद फिर bigg boss ने lovekesh kataria को bigg boss के घर से इविक्ट करने का फैसला ले लिया था और फिर उनको गार्डन एरिया में करीबन 20 घंटों तक हाथ में हथकड़ी बांध करके उनको रखा गया था, उनको बहुत तगड़ी सजा भी दी गई थी। अब ये जो Sai Ketan Rao ने रूल ब्रेक किया है, तो क्या इस पर bigg boss भी कोई एक्शन लेंगे? क्या वीकेंड के वार में अनिल कपूर अब Sai Ketan Rao को bigg boss के घर से इविक्ट करेंगे या नहीं करेंगे? इस पर काफी लोग सोशल मीडिया पर चर्चाएं कर रहे हैं और काफी लोग का ऐसा कहना है कि Sai Ketan Rao को इविक्ट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर Sai Ketan Rao की तरफ से पहले गाली आई थी और फिर वो गाली पर ही भड़क गया और फिर उसके बाद bigg boss का घर का उसने सामान भी तोड़फोड़ किया, यानी कि bigg boss के घर का रूल भी ब्रेक किया है। अब Sai Ketan Rao को सजा मिलेगी या नहीं मिलेगी ये तो वीकेंड के वार पे पता चलेगा। बाकी इस पर आपके क्या रिएक्शन है? क्या Sai Ketan Rao ने जो कुछ किया, क्या इसके लिए उनको सजा मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? इस पर आप लोग आपकी राय हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। बाकी आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और फास्ट अपडेट के लिए।